दो जार साथ आठ में कच्छ में खजूर के पोदे देखे थे उसके बाद दो जार नो दस में सरकार ने स्कीम निका लिए राजस्थान गवर्मन्ट ने और जो इसराहिल के जो ये बरही के जो टिशू कल्चर के पोदे हैं ये सबसीडी पे उपलब्द कराए तब हमने पहली बार पंदरा सो पोदे जो सबसीडी में 85% सबसीडी सरकार ने दी उस पे हमने लिए एक पोदा कवरी तकरेवां तकरीएब दाईसो से तीन सो रुपे के बीच में पढ़ा ये जोदपूर से हम लेके आए और यहां पर लग हमने पंद्रा सो पोदे और लगाए आज हमारे पास तीन अजार पोदे हैं और ये तकरीबन बनाब चोथे साल बाद हमें फल देने लग गए उसके बाद इसका हम हर साल चोथे साल से जैसे फल तोड रहे हैं तो देरे देरे आगे माल बेचने में पहले साल दस बीस किलो में हमें फल मिल रहा है यह हमने जो खजूर लगा रखे मुख है बरही वराइटी है जो यह ताजा फल के रूप में ही बेचा जाता है कुछ मेटजूल के पोदे भी हैं वो ट्रायल के लिए लगे हमें पर अभी मेटजूल का इतना यहां पर काम्याभी नहीं है क्योंकि व अदादा के लोग के डबियों में उसे पनेट बॉकस में बेचते हैं और कुछ हम लूज 10-5 kg की पेकिंग बनाते हैं और उसमें बेचते हैं फरागेज मार्केटिंग करने में हमें बहुत दिक्कत आ रही है दिरे-दिरे क्यों यहापे लोगों को फलका ही नहीं मालूम था तो लोग से इसको कई लोग तो इसे बेर समझ के खरीदते थे यह पिला बेर है यह कौन सा नया बेर आ गया तो दिरे-दिरे आसपास की मंडियों में माल जाने लगा है और अब इसको लोग थोड़ा बहुत आसपास में समझने लगें कि भी खजूर है यह तो आसपास की सभी मंडियों में दिरे-दिरे हमारे आदमी जाते हैं एकक करके दुकंदार को पहले माल देखते हैं पहले, जो भी मंडी हमने शुरू करी पहले उसको दो डबे दिये, उसको अदा-दा किलोगी पैकिंग में पहले बेचा, फिर अब 5 किलोगी पैकिंग में बेचा, फिर 10 किलोगी पैकिंग में बेचा, फिर 10-20 किलोगी पैकिंग में जा रहा है कहीं एक कुंटल से लेकर बीस कुंटल तक माल जाता है